Today I am sharing one of the best healthy oatmeal breakfast cookies. इस कुकीज़ की सबसे ख़ास बात यह है कि इसमें किसी किस्म का मैदा नहीं जा रहा, अंडा नहीं जा रहा और ना ही इसमें चीनी जाएगी। फिर भी ये इतनी हेल्दी और इतनी मज़ेदार कैसे बनेंगी? ये कुकीज़ इतनी हेल्दी है कि अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं या फिर आप डाइट कर रहे हैं और आपको मीठे की क्रेविंग होती है और आप कोई हेल्दी बार ढूंढते हैं जिसे कि प्रोटीन बार कहा जाता है, तो उसके ऑल्टरनेटिव भी यूज़ कर सकते हैं। आपके बच्चे नाश्ता नहीं कर सक कर रहे हैं तो उनको नाश्ते में दे सकते हैं। अगर आप प्रेग्नेंट हैं उस टाइम पे आप यूज़ कर सकते हैं, या आपके जिस्म में किसी किस्म की कमज़ोरी है तब भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी कुकीज़ हैं और घर पे बड़े इंग्रेडिएंट्स के साथ बन के तैयार हो जाती हैं। ये जब आपने एक दफ़ा बना ली तो आपके घर पे जब भी ये किसी ने भी खाई तो वो आपसे ज़रूर फरमाइश करेगा कि दोबारा से बना के खिलाएं। ये इतनी मज़ेदार बन के तैयार होती है। चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियोस की अपडेट्स आपको टाइमली मिलती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे मैंने तकरीबन हाफ़ कप नट्स लिए हैं। मिक्स नट्स आप ले सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो, इसमें कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है आपको कौन से नट्स चाहिए। यहाँ पर जो मैंने लिए हैं ये खुबानी है और ये खुश्क खुबानी होती है जो कि थोड़ी सी गीली होती है और इसको मैंने चॉप कर लिया। इजीली मार्केट से आपको मिल जाती है। दो खुबानियाँ तकरीबन है और बाकी तकरीबन हाफ़ कप हमारे पास नट्स है। नट्स में हमारे पास है बादाम है, काजू है, उसके साथ साथ अखरोट है। ये सारी वो चीज़ें हैं जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी है। एक प्रोटीन का सोर्स भी है और उसके साथ साथ ये इतनी हेल्दी है जो कि आपके ब्रेन के लिए भी बहुत अच्छी है और आपकी वीकनेस के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। इनको हम चॉप कर लेंगे। रफली हमने इन्हें चॉप करना है क्योंकि हम इसे कुकीज़ में यूज़ कर रहे हैं। इसके चंक्स भी बहुत मज़े के लगते हैं और इससे बहुत ज़्यादा हेल्दी बनती है आपकी कुकीज़। इसके साथ साथ हमने शामिल किए हैं इसके अंदर कद्दू के बीज जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। ये बहुत ज़्यादा ठंडे भी होते हैं और इसके साथ साथ नज़र के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। आप इसके साथ ब्लैक रेजन्स यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ब्लैक करंट यूज़ किए हैं, ब्लैक रेजन्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब आपको एक बाउल लेना है और बाउल के अंदर घी शामिल करना है। घी यहाँ पर मैंने देसी घी का इस्तेमाल किया है। ये तकरीबन वन फोर्थ कप है देसी घी का। ऑल्टरनेटिवली अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप इसे डालडा घी से भी बना सकते हैं, मगर मैंने यहाँ पर देसी घी का इस्तेमाल किया है। वन फोर्थ कप यहाँ पर हम लोगों ने गुड़ शामिल किया। गुड़ को मैंने थोड़ा सा माइक्रोवेव कर लिया था ताकि ये अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो जाए। इसमें कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। इसकी डो बहुत सिंपली और बहुत अच्छी बन के तैयार होती है। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। अगर इस स्टेज पर आपका मिक्स नहीं हो रहा तो आप इसको थर्टी सेकेंड के लिए माइक्रोवेव कर लेंगे तो ये बहुत अच्छी तरह से मिक्स एंड अप हो जाएगा।
यहाँ पे आप चाहें तो ब्राउन शुगर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ब्राउन शुगर या शक्कर कोई भी चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। हम इसे हेल्दी बना रहे हैं, इस वजह से हमने इसमें गुड़ का शामिल किया है। यहाँ पर एक कप आटा है जो कि गंदम का आटा है और एक कप हमारे पास इंस्टेंट ओट्स है। इंस्टेंट ओट्स की जगह आप यहाँ पर रोल्ड ओट्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोगों ने शामिल किया one teaspoon baking soda, one four teaspoon salt और यहाँ पर हाफ़ टी स्पून सिनेमन पाउडर, दालचीनी का पाउडर शामिल किया है। इसके बाद ये जो हमारे पास हाफ़ कप नट्स थे वो हम इसके अंदर शामिल कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हाथों की मदद से भी कर सकते हैं, किसी स्पैचुला की मदद से भी कर सकते हैं, मगर मैं आपको रिकमेंड करूँगी आप इसे हाथों की मदद से नीड कर लें। इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर हम लोग और जो इसमें एडिशनली शामिल करेंगे वो है दूध। दूध यहाँ पर हम लोग शामिल कर रहे हैं वन फोर्थ कप। अगर आप दूध स्किप करना चाहते हैं तो आप इसके अंदर शामिल कर सकते हैं बनाना। बनाना यहाँ पर अगर आप दो से तीन बनाना शामिल करते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसको हम हाथों की मदद से अच्छी तरह से नीड कर लेंगे। एक से दो मिनट में ये अच्छी सी डो बनकर तैयार हो जाएगी। ऑप्शनली मैं इसके अंदर डार्क चॉकलेट भी डाल रही हूँ। आप चॉकलेट चिप्स भी डाल सकते हैं और इसे नहीं भी डाल सकते क्योंकि मैं इसे ऑप्शनली डाल रही हूँ और अपने लिए मैं बना रही थी। और ये इतनी हेल्दी होती है कि मुझे और किसी भी किस्म की मीठे की क्रेविंग नहीं रहती जब भी मैं ये Oatmeal cookies खा लेती। यहाँ पर तकरीबन मैंने यहाँ पे one fourth cup dark chocolate use किया, आप चॉकलेट चिप्स भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर हम लोग इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये हमारी एक अच्छी सी डो बनकर तैयार हो जाएगी जिसको हम कुकीज़ की शेप दे लेंगे। इसको बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपके पास ओवन नहीं है तो आप इसे किसी पतीले में भी बना सकते हैं। उसके अंदर कोई भी पतीले के अंदर आप देचकी का स्टैंड रख के और उसके अंदर भी इसको बना सकते हैं। तकरीबन पंद्रह मिनट में ये बनकर तैयार हो जाती है, पंद्रह से बीस मिनट में। राउंड आपको इसको बॉल लेना है। बॉल लेने के बाद आपको इसको कुकीज़ की शेप दे देनी है। कोई सी भी रफ सी आप शेप दे देंगे और ये बहुत मज़े की कुकीज़ बनकर आपकी तैयार हो जाती हैं। अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं और या फिर आपके घर में कोई डायबिटिक पेशेंट है जिसे मीठे की क्रेविंग होती है तो आप उसे ये बनाकर गिफ्ट कर सकते हैं। ये इतने मज़े का गिफ्ट है कि वो ख़ुद हैरान रह जाएंगे कि इतनी अच्छी क्रेविंग सेटिस्फाइड हो रही है। वैसे आप चाहें तो इसके अंदर गुड़ ज़्यादा भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये मैंने अपने लिए बनाए हैं तो मैं इसके अंदर गुड़ का इतना ही इस्तेमाल करती हूँ जिससे कि भी एक बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। और अगर आप इसमें गुड़ को स्किप करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप खजूर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हमारी ये कुकीज़ बनकर तैयार हो चुकी हैं। इसे हमने बेक कर लिया था तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए 150 सेल्सियस के ऊपर। और उसके बाद ये हमारी कुकीज़ बहुत अच्छी बनकर तैयार हो चुकी है। 150 डिग्री पे हमने इसे बेक किया था 15 से 20 मिनट के लिए।
अब मैं आपको ये कुकी उठा कर दिखाऊंगी कि ये कितने मज़े की तैयार हुई है, क्योंकि हमने इसमें गुड़ का इस्तेमाल किया था तो जब गुड़ कैरामलाइज़ होता है तो उसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये कुकी बहुत मज़े की होती है, आप इसे दूध के साथ भी खा सकते हैं और शाम की चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। ये वो गुड़ है जो कि कैरामलाइज़ हुआ हुआ है, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा मज़े का आता है और अगर आपके पास नट्स नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। बच्चों के लिए भी बहुत हेल्दी है और ब्रेकफास्ट के लिए एक परफेक्ट ऑप्शन है। और अगर आप शाम की चाय के साथ बिस्किट खाना पसंद करते हैं तो इससे अच्छी रेसिपी आपके लिए कोई नहीं होगी। अगर आप इसे ट्राई करते हैं तो अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये मेरी पर्सनल रेसिपी है जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।